नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? ठीक हैं। हमारे पास बहुत सारे लोग आते हैं और बोलते हैं, गुरुजी मुझे सवारी दे दो। भाई, कोई गुरु कैसे सवारी दे सकता है? सवारी कृपा से मिलती है। आज हम इसी विषय पर बात करेंगे। एक सज्जन हमारे भक्त हैं, मुस्कुरा भी रहे हैं, छोटे अनुज हैं, हमारे लाडले हैं, ये भी सवारी की डिमांड कर रहे थे, कर रहे थे ना बालक? तो चलिए मैं बताता हूँ सवारी होती क्या है, किनको आती है। और कुछ लोगों को बगैर मांगे सवारी मिल जाती, बगैर पूजा पाठ अर्चन के मिल जाती है। आइए सबसे पहले हम सवारी के विषय में बात करते हैं। सवारी का अर्थ होता है कि शक्ति किसी को माध्यम बनाकर वो जन कल्याण करना चाहती है। ध्यान से सुनना, सवारी का मतलब शक्ति किसी ऐसे व्यक्ति को जिसका चरित्र, आचार, विचार, संस्कार सब शुद्ध हो, लंगोट का पक्का हो, लोभी ना हो, लालची ना हो, आस्थावान हो, ऐसे व्यक्ति को चुनती हैं और उसको माध्यम बनाकर वो लोक कल्याण करती हैं। ऐसे में देवियों की, देखिए जो देवी सवारी बहुत से लोग आज बता दें, सनातन धर्म की यही एक विडंबना है कि कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं। मैं देखता हूँ कुछ ऐसे दरबार भी लग रहे हैं जिनमें हमारी कुछ बहनें हैं, वो फिल्मी स्टाइल में बड़े-बड़े मेकअप करके और सनातन धर्म में हमारी माता कालिका का नाच करते हुए, नौटंकी करते हुए दरबार लगा रहे हैं। भगवान उनको सद्बुद्धि दे। ऐसे करने वालों का बहुत जल्द कुछ ना कुछ माता बहुत गड़बड़ कर देती हैं। तो निवेदन है कि सनातन धर्म की शक्तियों का नौटंकी या मंचन करने की यो ये वो नहीं है चीज़ है, तो ऐसा ना करें। तो सवारी उनको आती है जिनको माता देवी देवता या जो गण होते हैं, उपगण होते हैं, योगनियाँ होती हैं, कभी-कभी प्रेत की भी सवारी आती, वो भी अच्छा काम करना चाहता। भाई प्रेत भी बहुत अच्छे अच्छे होते हैं, ऐसी बात नहीं, जिस प्रकार समाज में होते हैं वैसे प्रेत भी होते हैं। गोस्वामी तुलसीदास को एक प्रेत ने ही मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी के दर्शन के लिए प्रेरित किया था, उन्होंने रास्ता बताया था। अब दूसरा क्या होता है, जैसे इस जन्म में मैं भगत हूं, खूब सेवा कर रहा हूं, अगला जन्म मुझे कहीं और मिला, सेवा भूल गया, ध्यान ही नहीं, तो उस सेवा की शक्ति मुझे अनायास प्राप्त हो जाएगी, कोई ना कोई माध्यम से, स्वप्न से या ऐसे, या स्वप्न से भी नहीं आई तो हम घर में ही हमारे ऊपर एक, एक सवारी आ जाएगी। फिर अपने घर के गार्जियंस बताएंगे ये मेरा घोड़ा है, मेरा चेला है, मेरा शिष्य है, मेरा भगत है, मैं इसके ऊपर आऊँगी, आऊँगा और इस माध्यम से मैं सेवा सबका आ, करूँगी या जिसको जो कष्ट होगा उसको दूर करूँगी। ये होता है प्रारब्ध का। तीसरा होता है स्वयं द्वारा।
वर्तमान में स्वयं की आपकी जो पावर रहती है, उपासना रहती है, आपकी आपकी भक्ति रहती है, उससे प्रसन्न होकर। ये तीनों अलग अलग एक सब्जेक्ट है। मैं बता दूं प्यारे दर्शकों कि ये तीन चीजों को ध्यान में रखना है। अगर आप नए हैं और आप चाहते हैं कि मुझे सवारी लेनी है, तो आप जिसकी सवारी लेना चाहते हैं सबसे पहले उनकी तिथि, काल, योगनी सब आप समय जो यानी पत्रिका जो होती है, जंत्री जिसे कहते हैं, और पत्रा के अनुसार, जंत्री के अनुसार आप शुभ मुहूर्त देखकर संकल्प सहित पहले आप पूजन, उसके बाद भोजन, आप ये स्टार्ट कर दीजिए। और प्रतिदिन कृपा पाने के लिए उनसे निवेदन करिए। निवेदन के साथ जब तक का आप भक्ति भाव से नहीं जुड़ेंगे, एकदम भाव हो जाओ, आंसू आपके गिरने लगे, सब कुछ शुद्ध बुद्ध सारा भूल जाओ, सिर्फ उस पावर के बारे में। जब आपकी ये दशा हो जाएगी कि आप उनके प्रेम में, उनके वियोग में एकदम से आपके आंसू निकलना चालू हो जाएगा, आप वाकई में भक्त कहलाएंगे, तो ऐसी कृपा होगी कि आपके ऊपर वो पूरी जोश के साथ, पहली सवारी बहुत जोश के साथ आती है, संभालना मुश्किल हो जाता है। तो इस तरीके सवारी ले सकते हैं। और सवारी का रहस्य ही, उद्देश्य ही इनका यही रहता है, किसी को माध्यम बनाकर हम लोगों का कल्याण करें। तो प्यारे दर्शकों, सवारी गांव में ये बहुत देखने को मिलता है। बहुत सारे लोग तो वो कभी मतलब पूजा पाठ कुछ नहीं करती हैं, सवारियां आनी जरा से बजाय डम्मड़ डम्मड़ वाना चालू, आओ महारानी कौन हो आ। मैं सत्तर परसेंट लोगों को बता दूं कि जो सवारी का एक नाट्य रूप प्रदर्शन करते हैं, ऐसे लोगों की सवारी नहीं होती। जो उच्च कोट के देवी देवताओं की सवारी बड़ी ही सौम्य से आती है, बहुत ही, वो ज़्यादा हिलेंगे डोलेंगे नौटंकी नहीं करते हैं। बंदर बिल्ली और भालू नहीं है। जो बड़ी शक्तियां हैं उनकी जो पावर होती है उसका एक अंश, उनकी जो एक अंश होता है वही कृपा आती है। इतना बड़ा कोई योगी जप तप नहीं हुआ कि माता कालिका को ले लें, माता काली भगवती चंडी सब आ रही उनके ऊपर। अरे जिसके अंदर करोड़ों सूर्य समान तेज है, हमारी आपकी क्या क्षमता है उनको अपने ऊपर लेने की, भस्म हो जाएंगे।
तरीका सिर्फ ये सनातन में है, सवारी का सिस्टम सिर्फ सनातन में है, क्योंकि सनातन धर्म सबकी इज्जत करता है, दयालु है, सबका साथ सबका विकास वाला एक सिस्टम लेकर चलती है, मानव कल्याण, जीव कल्याण, राष्ट्र कल्याण की भावना लेकर चलती है। तो प्यारे दर्शकों, सवारी के ऊपर तभी विश्वास करिए किसी ऊपर सवारी आ रही है। आप एक रुपए के कुछ नोट लो, उसका नंबर याद करो, जेब में रख लो, प्रणाम करो, कहते माता जी आज हमारी इज्जत का सवाल है, किसी ने हमसे कहा कि ये जाओ नोट जेब में रख के जाओ, माता जी बता दें। वो नहीं बताएंगी, कोई ना कोई बहाना करके टाल देंगी। और जो वास्तव में सवारी होगी वो तुरंत डांट के आपको बताएगी, जा तेरे ये ये नोट ये है, उसको यकीन मानिए। सवारियां कभी मुस्कुराती नहीं हैं, सवारियां कभी मेकअप नहीं करती हैं, सवारियां कभी आपको नाट्य स्वरूप प्रदर्शन नहीं करती हैं। तो ध्यान रहे, हर व्यक्ति के ऊपर सवारी नहीं आती है, और जिसके ऊपर सवारी आती है उसका रंग रूप आकार प्रकार तुरंत चेंज हो जाएगा। तुरंत आने के बाद आप देखेंगे उसके आंखों से पानी, दोनों नथुनों से पानी, और उसका बीपी बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। तो ये हमने कुछ कारण बताए, सवारियां कैसे आती हैं, क्यों आती हैं, किन पर आती हैं। तो जिनको सवारी भी चाहिए और जिसकी सवारी चाहिए उसकी सेवा करना चालू कर दो, ठीक है। सेवा बंद आचरण से हटे तो सवारी आपको प्रणाम करके निकल जाएगी। उसके बाद आपके बर्बादी के दिन चालू हो जाएगा, एक एक रुपए के लिए तरसोगे, ठीक है। एक पकौड़ी भी खानी होगी तो लोगों से गुहार करोगे, भैया कुछ खिला दो, चाय पिला दो। यह दशा मैंने देखी तो बता रहा हूं। धर्म से जुड़े हो, कर्म से जुड़े हो, शक्तियों से जुड़े हो, तो उससे जहां आपने अपने आचरण को खोया, अपने विचारों को खोया, अपने संकल्प संकल्पों को खोया, तो आपसे उनकी नजर जैसे हटेगी तो आप कहीं के नहीं रह जाएंगे। ध्यान में रखकर ये सनातन धर्म की शक्तियां हैं। बार बार मैं निवेदन करता हूं, जब भी आइए बहुत ही सोच समझ के आइए, अन्यथा मत आओ। कहीं काम धाम करो, नौकरी चाकरी बिजनेस करो, बीबी बच्चों में खुश रहो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो आपने इतना समय दिया। ईश्वर आपके परिवार को सदा सुखी रखे। हमारा शॉर्ट्स वीडियो चैनल का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसे जरूर देखें, लाइक करें, क्योंकि वो छोटे उपाय, सटीक उपाय, बगैर बंधेज में रह के ऐसे ऐसे उपाय जिसे आप कर कर तुरंत चमत्कारी प्रभाव देख सकते हैं। जय श्री राम।